अबू नजम फर्नांडो फर्नांडो? क्या इसका बाप जो था वो कोई एथियस उथियस था?
हम्म।
बिन अल इस्कंदर माशाअल्लाह नाम भी जो है ना पूरे कुंबे का रखते हैं ये लोग।
वो इसके अंदर यूएसए में बैठा हुआ एडम साहब,
तभी उसने फर्नांडो भी लगाया ना बीच में।
पीएचडी किया हुआ है। हाँ, इसकी आईडी आप चेक करोगे, इसने पीएचडी वीएचडी किया है इस्लामिक स्टडीज में। अच्छा यार, इसको मैंने फॉलो किया एक्स पे और इसकी ये वाली ट्वीट मैंने रीट्वीट किया कोट करके कि I love this Sheikh because he is not a deceiver. तो ये भाई ने मेरे को ब्लॉक ही कर दिया एक्स से। सोचो, इसने ब्लॉक मार दिया मेरे को।
यार देख रहा तूने ये उसने कहा मैं स्ट्रेट हूँ तू कैसी बातें कर रहा है लव? आप लव कैसे लगा सकते हैं शेख के साथ?
अच्छा देखिए एडम साहब क्या लिखता है ये। What's crazy is that Muslims are talking about the future of Bangladesh being more Islamic while at the same time calling for good treatment of Hindus.
उत्तरी भैंस चोट।
The very first statement that he has written is so awesome and it's so true when it comes to Islam.
Sir आगे पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। ये कह रहा है दोस्तों अगर आपको अंग्रेजी सही तरह समझ नहीं लगी तो ये कह रहा है वो ये बगैर तो एक तरफ तुम कहते हो कि बांग्लादेश को इस्लामिक कंट्री बनाना है अच्छी वाली इस्लामिक कंट्री बना रहा है साथ में तुम लोग कह रहे हो हिंदुओं के साथ अच्छी अच्छी अच्छे सलूक करो अच्छी ट्रीटमेंट करो अच्छी इस्लामिक कंट्री होगी तो हिंदुओं से अच्छी ट्रीटमेंट कैसे होगी? ये कह रहा है ये बंदा। ओ my goodness sir ये तो सीधा सीधा छक्का मारा है इसने।
अच्छा, फिर दलील भी देता है एडम साहब, फिर दलील भी देता है वो।
हाँ दलील दलील हाँ दलील दलील दलील।
ओके? हाँ।
929
Fight against those who believe not in Allah, nor in the last day, nor forbid that which has been forbidden by Allah and His Messenger Muhammad, and those who acknowledge not Islam, the religion of truth, that is Islam, among the people of the scripture, Jews and Christians, until they pay the jizya with willing submission and feel themselves subdued.
Subdued.
वही आयत,
आए उसी सर नीचे है नीचे and feel them subdued sir उसने दोबारा लिखा है नीचे नीचे देखे या उसने दोबारा फोकस करा के लिखाया है एंड फील देमसेल्व्स सबड्यूड उनको जलील होना पड़ेगा।
हाँ,
वाह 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 920 ओ यस
जिल्लत के साथ, जिल्लत के साथ। वही आयत जो हमने अभी पेश किया आज की स्ट्रीम का जो असल दलील थी, वही आयत ये भी पेश कर रहा है अपनी किस बात को साबित करने के लिए कि while at the same time calling for good treatment of Hindus.
इसको कि अगर मोर इस्लाम है Yes कैसे हो सकती है good
How you can expect, yeah, how you can expect, how you can say that you will You are trying to make Bangladesh a more Islamic country and also telling that you will give good treatment to Hindus.
हिंदुओं के साथ अच्छा सलूक करो।
जी, कैसे हो सकता?
क्या? हाँ, कैसे?
ओके, अब ये कहता है all of the Muslim jurists for over 1000 years said this last part of the verse means that non-Muslims must be subjected to a different set of laws, rules than Muslims, and they must accept Islamic law.
वाह! वाह!
कभी कोई मुल्ला मौलवी इंडिया वाले, पाकिस्तान वाले तो यही कहेंगे जो ये कह रहा है, कभी कोई इंडिया वाला डंगर, कोई मुसलमान आपको अगर इस तरीके से बोले ना सारे इक्वल है islam की नजर में, इस्लामिक शरिया में हिंदू मुस्लिम सब बराबर, तो उसके मुंह पे मारना ये इसका पोस्ट।
वाह!
ओके, आगे देखते हैं एडम साहब।
सर जी, यही तो बात है ना सर, ये islam इतना दोगला और झूठा है साहिल साहब, islam इतना दोगला और झूठा है कि ये जिस लोकेशन पे होते हैं, उस लोकेशन के मुताबिक झूठ पे झूठ बोलते जाएँगे, जब तक इनकी क्वांटिटी वो नहीं हो जाएगी कि ये सच बोल सकें। Sir that's the problem. Sir बाकी धर्मों में मैंने देखा है वो सच्चा सत्य बोलेंगे, जो भी बोलेंगे यार ठीक है यार ये है, दैट्स इट। ये वो वाहिद बगैरती है भयानी अक्की है, जो अपने मोरल्स, वैल्यूज़, teaching को झूठ के साथ बकते जाएँगे जब तक इनकी ताकत नहीं है, क्योंकि अल्लाह ने चैप्टर नंबर 47 वर्स नंबर 35 में क्या कहा था?
हाँ,
Do not go for peace when you are the uppermost. तो जब तक अपरमोस्ट नहीं हो, पीस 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 चबते रहो।
वाह।
That's how it works man. That's exactly how it works.
अच्छा, ये कहते हैं the Hanafi jurist Al Quduri said in his relied upon work of fiqh at-Tajrid, ठीक है, ये किताब का नाम है, और इसमें फिर अरबी में लिखते हैं और उसके बाद आ, उसका ट्रांसलेशन भी करते हैं। After citing the above verse, thus he commanded fighting them and he made the extent of that until payment of the jizya. फिर उसके बाद दूसरे एक हनफी स्कॉलर का वो हवाला देते हैं जिसकी किताब अल बिदाई सनाई, जो मैंने अभी उसका हवाला दिखाया था आपको islam वेब डॉट नेट से, उसमें क्या लिखा हुआ है? उसमें लिखा हुआ है the covenant of protection for non Muslim is contracted as a means to their accepting Islam. ये मीन्स है एडम साहब, ये जो जिजिया लिया जा रहा है ना, ये असल में एक जरिया है कि वो islam कबूल कर लेंगे। आपने कहा था ना एक बार कि इतना उनको मजबूर किया जाएगा, इतना दबाया जाएगा कि वो बिल आखिर उनके पास कोई ऑप्शन नहीं होगा और वो सोचेंगे यार इससे अच्छा तो हम क्या कर लेते हैं,
Absolutely. बिल्कुल। islam कबूल कर लेते हैं।
islam कबूल कर लेते हैं।
एग्ज़ैक्टली।
सोचो, ये एक जरिया है,
100%
ये हनफी हनफी फिक का जो ये है, बड़ा स्कॉलर है, वो अपनी किताब में लिख रहा है कि ये जरिया है। अच्छा, उस किताब में ये भी लिखा हुआ है कि ये हर साल इसलिए लिया जा रहा है, यानी अब उसने एक साल कबूल नहीं किया, जिजिया दिया, फिर एक साल नहीं कबूल कर रहा है, फिर जिजिया दे रहा है। मतलब वो जो एक एक साल का पीरियड इस वजह से है कि अब ये साल भी इसने नहीं कबूल किया, अगर कबूल कर लेगा तो जिजिया माफ हो जाएगा। So it's a means of accepting Islam. Okay, आगे देखते हैं। He may his greatness be exalted, declared permissible the blood of those capable of fighting, then he spared it with payment of the jizya. Thus jizya is a compensation for sparing their blood. वही बात जो मैंने आपको islam वेब डॉट नेट से इस किताब डायरेक्टली किताब खोल के आपको बताई थी, वही सेम चीज है, यही उसी को कोट कर रहा है। Okay, and after paying the jizya non Muslims must appear. अच्छा, ये अब ये देखिए, ये भी बड़ी गौर करने वाली बात है एडम साहब। पैक्ट ऑफ उमर हमने देखा था ना, वही सेम चीज आपको हनफी फिक में भी मिलेगी।
हम्म। जी जी।
क्या है देखिए आप, and after paying the jizya non Muslims must appear different from Muslims in their clothing, transportation and outward appearance, even of their homes. ओ बगैर तो
बेहतरीन।
सेक्युलर लिब्रांडू जर्मन शेपर्ड, हजरत जर्मन शेपर्ड, ये तुम्हारा islam है जिसकी तुम तारीफें करते हो, ये तुम्हारा islam है। ये teaching देता है नॉन मुस्लिमों के लिए। तुमको अगर इस्लामिक शरीयत में डाल दिया जाए ना, एक्चुअल इस्लामिक शरीयत जहां पे होगी वहां डाल दिया जाए ना, तो तुम मुसलमानों की तरह कपड़े भी नहीं पहन सकते। You need to look different. आप उनके स्टाइल को अपना नहीं सकते, आप उनके जैसे कपड़े नहीं पहन सकते, आप ट्रांसपोर्टेशन उनके जैसा इस्तेमाल नहीं कर सकते, बल्कि आपका घर भी अलग होना चाहिए मुसलमानों से। और उसकी वजह बताऊंगा, ये इसमें आगे लिखा हुआ है कि क्यों अलग होना चाहिए इसी किताब में। अच्छा, आगे क्या लिखते हैं, अगेन हियर इन अल कस्सानी, उसमें आगे का वाकया वो लिखते हैं, Umar bin Abdul Aziz commanded that it be announced among the people that no Christian shall remain except he tie a knot in his forelock and that he ride a saddle.
देखिए एडम साहब,
एब्सोल्युटली, बिल्कुल। बिल्कुल।
ये, ये औकात होगी आपकी।
अच्छा, इससे रिलेटेड वीडियो भी है साहिल साहब, आप कंप्लीट कीजिए फिर मैं बताता हूँ।
आगे देख, हाँ चलो वो वीडियो भी देख लेंगे, इसको जरा देख लेते हैं क्योंकि पीएचडी स्कॉलर है भाई। Okay, it is not reported that anyone rejected it, so it is just like consensus. अच्छा ये, अच्छा एडम साहब आप देखिए और एक बड़ी बात आ गई इधर,
हम्म।
और एक बड़ी बात ये आई कि किसी ने भी इसका, इससे इख्तिलाफ नहीं किया। इसका मतलब ये है कि ये इजमा हो चुका है।
एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली।
<laughs> इजमा भी हो चुका है इस पे। Okay, and since there is security in terms of the symbols of Islam, so Muslims may rely on the expression of these symbols upon meeting. That is not possible unless non-Muslims who pay the jizya can be distinguished by means of indications, and by exhibiting these indications, the effect of humiliation is manifest on them. हाय हाय, क्या होना चाहिए एडम साहब?
खत्म। खत्म, टाटा बाय बाय।
उनके अंदर क्या दिखना चाहिए? जिल्लत उनके चेहरे पे नजर आनी चाहिए।
उनके अंदर देखना चाहिए कि वो जिल्लत, जलील, जलील होना चाहिए वो, और नजर आनी चाहिए उनकी जिल्लत। सर एक और जगह बता कि उन्हें बाल भी ऐसे कटाने हैं कि दूर से पता लग जाए कि ये नॉन मुस्लिम है। ये दिखा रहा है यहाँ पे बालों के ऊपर बात करता है।
हम्म। <chuckles>
नहीं, बालों के ऊपर नहीं है इसका। अच्छा आगे लिखते हैं।
एक तो बेल्ट पहननी है, कपड़े पहनने हैं, ऊपर से बाल की कटिंग भी है।
हाँ, वो सब अलग, मतलब मुसलमानों से अलग होना चाहिए, पता चलना चाहिए कि भाई ये जिम्मी है, ये इसने islam कबूल नहीं किया था, इस वजह से जिल्लत उठाकर ये जिंदगी गुजार रहा है।
और ये और ये जो हिंदुस्तान के कन्वर्टेड मोमिन आके आजकल ब- इस, islam का दिफा कर रहे हैं, इनके अ, अब्बा अजदाद ने यही जिल्लत सही थी।
अच्छा अमित वो वीडियो निकालना। एब्सोल्युटली यार अ- अमित वो वाली वीडियो निकालना जिसमें वो शेख कहता है कि देखो इस तरह से बाल हो गए, इस तरह से उसकी हालात होगी, तो वो अगर अगर तुम तुम एक लड़की के सामने खड़े होगे, वो लड़की के सामने खड़ा होगा, तो वो वो वाली वीडियो चलाना इसके बाद।
हाँ, हाँ, वही है। वही, वही नीचे
साहिल साहब चलाएं प्लीज, सॉरी।
वही, वही वाली वीडियो है, नीचे रेडी है। साहिल साहब का कंप्लीट हो जाए उसके बाद में चलाते हैं।
हाँ, ये कंप्लीट, जी जी, ये कंप्लीट फटाफट कर लेते हैं। और एडिटर साहब को बोल देना कि ये वीडियो अलग से क्रॉप करके हो सके तो कल, कल परसों में ही डाल दे।
हाँ।
अच्छा, ये उसमें लिखना कि बांग्लादेशी जो नॉन मुस्लिम है, अगर शरीयत आ जाती है तो उनके साथ क्या हाल होगा।
क्या होगा?
Okay, Al-Qassani continues with the discussion, is explaining all the way in which the men and women must appear different from Muslims, and even their homes must be marked so that Muslims do not mistakenly make dua for them while passing.
यस।
ये देखिए, और एक बात,
यस।
एग्जैक्टली।
यानी घर भी इस वजह से अलग रखना है ताकि गलती से कोई मुसलमान वहां से गुजर रहा हो, उसको ये गलत फहमी ना हो जाए कि ये मुसलमान का घर है और वो उसके लिए दुआ कर दे, ये उससे गलती ना हो जाए मुसलमान से,
गल, गलती से भी दुआ ना कर दे। <laughs> गलती से भी दुआ ना कर दे।
यानी उसको पता चलना चाहिए कि ये भाई ये एक नॉन मुस्लिम का घर है। अच्छा, If a non-Muslim who pays jizya stays in Dar al-Harb by maintaining a residence there, then they forfeit their status of protection and they become Harbis again, subject to enslavement fighting. अब वो क्या था कि वो आ, इस्लामिक इसमें रह रहा था, वो शरिया वाले जोन में रह रहा था। अब वो वहां से चला गया और ऐसी जगह गया जो कि दारल दारल हर्ब है, यानी ऐसी जगह जहां पे अभी आ, खिलाफत कायम नहीं हुई है या उसको उन्होंने कॉन्कर नहीं किया है। अगर वो वहां चले, वहां अगर वो चले गया तो अब इसका जो जिम्मी का जो ये था और जो उसको प्रोटेक्शन मिल रहा था, स्टेटस जो था, वो खत्म हो गया।
मक्की islam नहीं स्टेटस
अब वो हरबी बन गया फिर से। और फिर वहां पे अगर हमला करेगी इस्लामिक हुकूमत और सामने वाले को ऑप्शन देगी कि भाई islam कबूल करो
जिज़िया दो।
या जिजिया दो या लड़ाई के लिए तैयार हो जाओ, तो islam नहीं कबूल किया, जिजिया देने का इनकार कर दिया, तो उनके साथ लड़ाई होगी और लड़ाई होगी तो अब उनको क्या बनाया जाएगा? कैदी बनाया जाएगा। फिर ये कहते हैं बेगैरत झूठे कि रसूलुल्लाह ने अपने जमाने में ही खत्म कर दिया था, रसूलुल्लाह ने ऐसा सिस्टम बनाया कि स्लेवरी खत्म हो गई। ये झूठे, ये रसूल के बाद के जो ये है स्कूल ऑफ थॉट है, ये उनकी किताबों में लिखा हुआ है। कोई बंद किया, बैन नहीं किया, अबॉलिश नहीं किया रसूलुल्लाह ने स्लेवरी को। झूठे है ये लोग, इनकी किताबों में लिखा हुआ है कि बनाएंगे अगर हमला करेंगे, इस्लामिक खलीफत है, खिलाफत है, और वो अगर कोई नॉन मुस्लिम स्टेट पे हमला करेगी, कंट्री पे हमला करेगी और वो islam नहीं कबूल करते, जिजिया भी नहीं देते, तो उनको बनाया जाएगा फिर। अच्छा आगे, अच्छा क्या है, non Muslims are not allowed to exhibit their idols और crosses, buy and sell pork और alcohol, they must appear different from Muslims and they are addressed by the prohibitions in Islamic law. यहाँ पे देखिए वो अपना जो आइडल्स है, मूर्ति है या क्रॉस है क्रिश्चियंस के, वो उसको एग्जिबिट एग्जिबिट भी नहीं कर सकते, वो दिखा नहीं सकते, वो मार्केट में नहीं ला सकते।
अच्छा, अपना पोर्क और अल्कोहल खरीद फरोख्त इसकी नहीं कर सकते, फिर उनको अलग दिखना है मुसलमानों से। और उसके बाद they are addressed by the prohibitions in Islamic law. Because they are addressed by the prohibition and it is the sound view according to Ahlus Ahlul Usul. ठीक है, अभी देखो ये क्या कहते हैं। None of these Muslims who are calling for equal rights and freedom of religion for Hindus in Bangladesh or any other Muslim land, these Muslims have no idea what they are talking about when it comes to Islamic law. देखिए एडम साहब, सब खोल खोल दिया है।
हाय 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 हाय।
क्या कह रहा है एडम साहब ये?
बेशक। कह रहे जो ये बात कर रहे हैं उन हरामियों को अंब का पता नहीं है कि इस्लामिक लॉ क्या है। <laughs> इन शॉर्ट इन शॉर्ट वो ये कह रहा है।
<laughs> मोमिन बोले यहाँ पे इंग्लिश में किधर भी हरामी नहीं लिखा है।
यार this is crazy.
<laughs> ये उसका सार बता रहे हैं आपको, निचोड़ बता रहे हैं एडम साहब।
निचोड़, हाँ निचोड़। Thank you thank you thank you Sahil sahab, thank you Sahil sahab.
तो ये कहता है कि वो हाँ, ये ये जो भी मोमिन हजरात जो ये कह रहे हैं या बोल रहे हैं कि भाई इक्वल राइट्स होगा, फ्रीडम ऑफ रिलीजन होगा अगर इस्लामिक शरिया आ जाएगा, जो कि बांग्लादेश के हिंदूज के लिए वो कह रहे हैं, जो यहाँ पे आके भी धोखा देने की कोशिश करते हैं और लिबरल लेफ्टिस्ट लोग भी यही काम करते हैं।
ये निचोड़ है।
तो ये कह रहे हैं कि उनको थोड़ा भी आइडिया नहीं है कि इस्लामिक लॉ क्या है। They have नो आइडिया.
सर कह तो ये सही रहा है।
भाई मैंने क्यों लिखा, मैंने इसको क्यों फॉलो किया एडम साहब?
ठीक है, I don't love हिम, आपकी तरह I don't love him, लेकिन कह सही रहा है। <laughs> आपकी तरह I don't love him, लेकिन कह सही रहा है ये।
अच्छा, एक फिर कहता है rather such enemies of the Sharia. अच्छा, अब क्या कर कह दिया उसने, जो ऐसे लोग हैं उनको क्या बता दिया, ये शरीयत का दुश्मन बताया, दुश्मन।
ओह yes, oh yes.
Rather such enemies of the Sharia are the reason why figures like Hasina came into power in the first place. <laughs> ये शरीयत दुश्मनों की वजह से शेख हसीना जैसे लोग जो है वो पावर में आए।
वाह रे गल होई ना, सब मजा आया।
अच्छा अच्छा, इसमें और एक एक बात करता है एडम साहब। हाँ, फिर लिखता है we need them to either shut up or leave like Hasina because they will put forward another tyrant who will oppose Islamic law and murder, imprison ulama again for advocating Islamic law. यहां तक वो रुका नहीं एडम साहब, वो कहता है कि ऐसे दुश्मन शरीयत का मुंह बंद कर देना चाहिए,
उनको दफा दूर कर देना चाहिए।
या तो इनको या इनको हाँ दफा दूर कर देना चाहिए, भगा देना चाहिए। क्यों? क्योंकि फिर हसीना जैसा कोई दूसरा और आ जाएगा जालिम, दूसरा कोई जालिम हसीना की तरह आ जाएगा जो कि इस्लामिक लॉ को अपोज करेगा, उसके अगेंस्ट जाएगा। और जो ये हक बोलने वाले उलमा है, जैसा ये है जो हक कहते हैं, असल islam बताते हैं, इनको वो जेल में डाल देंगे या मार देंगे क्योंकि उन्होंने असल islam की बात की थी। देखिए कितना एकदम साफ साफ उसने कहा है। कहाँ बैठा है? यूएसए में बैठा है ये। ये ऐसा भी नहीं है कि अफगानिस्तान से बैठ के लिख रहा है, ये ईरान से बैठ के लिख रहा है, पाकिस्तान से बैठ के लिख रहा है, यूएसए में बैठ के लिख रहा है। अमित साहब देखना आप, अगर ये आपको ब्लॉक अगर नहीं है तो इसका जरा एक बार प्रोफाइल भी दिखाना लोगों को। अच्छा इसने और अच्छा आप कोई बोलेगा कि भाई ये भड़काऊ वाला रहेगा कोई मौलाना, भाई इसके comment में जितने मोमिन लोग ने comment किए हैं उस सब ने इसको कहा कि यार Allah should save you for telling the truth, well said Sheikh, well said Sheikh.
माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह।
उसकी तारीफें कर रहे हैं मोमिन हजरात।
हम्म।
अच्छा उसमें ये करीमा उम्मे सफिया, ठीक है, करीमा नाम से जाहिर से, और उम्मे सफिया है तो ये फीमेल है, ठीक है। ये क्या लिखती है? They don't know Akida because how can you call for good treatment of Hindus? I can't think of mushrikeen that are worse than worse than them.
हाय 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 हाय, गल हुई ना साहिल साहब, ये ये जबरदस्त बात है।
I can't think of mushrikeen that are worse than, मतलब दुनिया में जितने मुशरिक है उन सब में वर्स हिंदूज है। ये कह रही है, ये कह रही है कि मेरी नजर में दुनिया में जितने भी मुशरिक है, मुशरिक जो एक ब्रॉडर कैटेगरी है, उसमें आप हिंदू को डाल सकते हैं, आप बाकियों को डाल सकते हैं। ये कह रही जितने मुशरिक है उसमें सबसे वर्स जो है वो हिंदूज है। तो आप कैसे उनके गुड ट्रीटमेंट के बारे में बता सकते हैं? इनको अकीदे का पता ही नहीं है, ये अप्रिशिएट कर रही है। अच्छा उस पर रिप्लाई क्या करता है देखो एडम साहब, Hanafis allow Hindus to pay jizya. ये कह रहा है अभी कि हनफी अलाउ हिंदूज को जिजिया देने के लिए, इवन एज अहले जिम्मा Hindus must be subject and restricted from zilla to humiliation, exhibiting their shirk or having any role in government. ये कह रहा है कि ठीक है अगर जिजिया दे रहे हैं तो उनको उनको जलील होना चाहिए, ह्यूमिलिएट होना चाहिए,
यस सर, लाजमी सी बात है।
और उनका कोई गवर्नमेंट में रोल भी नहीं होना चाहिए।
अच्छा अभी आप सोचो कि मैं कहता हूं ना हमेशा कि मुसलमानों से बड़ा दोगला हिपोक्रेट आपको पूरी दुनिया में नहीं मिलेगा। islam में
अल्लाह खुद Quran में कहते हैं सब मुनाफिक।
हाँ, islam में आप जो है वो खलीफा कभी नॉन मुस्लिम नहीं हो सकता।
राइट।
जो उनका जो पूरा सिस्टम है उसमें नॉन मुस्लिम नहीं हो सकता। और यहाँ के हमारे
सर जी, लेडी सर जी लेडी, लेडी भी नहीं हो सकती।
हाँ, भी नहीं हो सकता। हाँ, ये बात भी सही है आपकी। अच्छा एडम साहब, हमारे यहाँ के जो सस्ते अरब है ना, इनको बड़ा गुस्सा आया,
हुँ। अच्छा।
बड़ा गुस्सा आया कि बीजेपी ने एक भी मुसलमान को सीट नहीं दी, यानी कैंडिडेट का वो ही नहीं दिया।
ओ
बड़ा गुस्सा आया, क्यों नहीं दिया बीजेपी ने?
ओ।
और इसी तरीके से बहुत से मुसलमान जो है वो कांग्रेस के ऊपर भी भड़के कि उन्होंने भी नहीं दिया।
बीजेपी क्यों दे? हाँ।
तुमने अपना islam देखा है?
<laughs> तुम्हें देना चाहिए।
फिर भी हम तो पार्लियामेंट में तुम्हारे अभी भी बिठा के रखे हैं। तुमने अपना islam देखा है कभी? दूसरों के साथ तुम लोग क्या ट्रीटमेंट करते हो, क्या सोच है, देखा है? शर्म नहीं आती फिर इस तरीके से सवाल करते हुए या ऐसे एक्सपेक्टेशन रखते हुए? अच्छा, एक चीज, एक चीज इसमें से पेंडिंग रह गई हमें, तो फटाफट मैं दिखा देता हूं कि ये कह रहा है कि हनफी अलाउ करते हैं मुशरिकों को जिजिया लेना, जो क्या कहते हैं उसको, अच्छा वो
हाँ, तो ये
शाफ़ी और मालिकी हैं, वो कहते हैं नहीं उन्हें मत मार दो, कत्ल कर दो।
वाला पोस्ट आया नहीं है। हाँ, वो मैंने इसमें नहीं डाउनलोड किया है।
ये एक्चुअली हनफियों ने साहिल साहब, ये हनफियों ने भी इसके लिए अलाउ किया क्योंकि ये लोग जब हिंदुस्तान में आए
शाफ़ी का तो
ये एग्ज़ैक्टली।
तो सारे के सारे मुशरिक थे।
नहीं नहीं, उससे पहले का है, उससे पहले का है। हनफी में पहले से ये ऐसा नहीं है कि इंडिया में आने के बाद हनफी फिक बनाए, उससे पहले का है। हनफी पहले से इसको अलाउ करता है।
हम्म,
सर जी, जो है ना इसी साइड का था ना, पर्शिया वाली साइड का था और अफगानिस्तान वाली साइड का था, और यहाँ पे जूस और क्रिश्चियन तो थे ही नहीं इतने, बहुत कम थे,
अच्छा।
हाँ,
तो लिहाजा उनको इसको मॉडिफाई करना पड़ा, तो उन्होंने मॉडिफाई किया इसलिए कि वो इस साइड पे थे। शाफी लोग जो थे और मालकी लोग जो थे ये अफ्रीका और यूरोपियन साइड पे गए थे, वहां पे उन्हें ढेर सारे जूस और क्रिश्चियन ही मिल रहे थे, बहुत कम, बहुत कम जो है नॉन अहले किताब थे, तो लिहाजा उन्होंने Quran के ऊपर चले।
अहले किताब मिले हम्म,
लेकिन हनफियों ने जब देखा यहाँ पे आके, अफगानिस्तान सर एक जमाने में ऑलमोस्ट हिंदू टाइप लोग ही रहते थे वहां पे, ठीक है, तो बुद्धिस्ट हिंदू ये यही लोग थे।
बुद्धिस्ट, हाँ बुद्धिस्ट था।
तो इन्होंने कहा यार अगर हम सबको मार देंगे साला तो हम जिजिया कैसे लेंगे? तो उन्होंने कहा नहीं नहीं नहीं, नहीं आप इनसे भी ले सकते हैं।
पैसा कहाँ से आया?
हाँ, और सेकेंडली इंडिया तक पहुंच गए थे हनफी। अगर आप देखें तो नाइन्थ सेंचुरी में पहला अटैक हो गया था, एट्थ सेंचुरी के एंड में, लेट एट्थ सेंचुरी में पहला इंडिया के ऊपर अटैक हो गया था, इंडिया अफगानिस्तान तक था, ठीक है।
हो चुका था।
तो पहला अटैक इन्होंने कर दिया था एट्थ सेंचुरी में।
अर्ली नाइन्थ सेंचुरी में। सो हनफियों की मजबूरी थी कि वो करते। तो ये कहना कि यार वो पहले से था, नहीं नहीं नहीं, क्योंकि वो थे ही इसी साइड पे। इमाम अबू हनीफा इसी साइड के लोगों के लिए थे। तो उन्होंने इधर लिखा, क्योंकि सर देखिए उनके पास कोई चारा ही नहीं था साहिल भाई। तो अमित सही कह रहा है कि वो साहिल साहब आप बात करते हैं दस ग्यारहवीं बारहवीं सदी की, ये तो सर नाइन्थ से यहाँ पे अटैक शुरू हो चुके हैं।
हाँ, सही बात।
So they had to do that Sahil भाई।
हाँ, सही बात है। अच्छा, इसमें एडम साहब ये बंदे ने अपना अ, वो पोस्ट भी मेरे ख्याल से डिलीट कर दिया है। सोचो एक एक मेरा रीट्वीट करना इतना भारी पड़ा बेचारे को कि वो पोस्ट भी डिलीट कर दिया है मेरे ख्याल से, और उसने अपना अकाउंट भी प्राइवेट कर दिया है और लोगों को ब्लॉक करता जा रहा है। किसी को इसकी आईडी ओपन होते हुए नजर आ रही क्या भाई? जरा चेक कर लेना जरा।
नहीं नहीं, इसने सारे ट्वीट्स प्रोटेक्टेड कर लिए, मतलब जो इस, इसने जिसको फॉलो कर रखा है या ये या मतलब इसको जिसने फॉलो कर रखा है दोनों साइड में, उन लोगों को सिर्फ इसकी ट्वीट दिख रही होगी
मतलब इसने अगर सिर्फ 15 लोगों को फॉलो किया हुआ है और वो भी इसको फॉलो करते हैं तो बस वो 15 को ही दिखेगी
ना। इसको तीन हजार समथिंग फॉलो कर रहे हैं तो हो सकता है उनको दिख रही होगी। अब मैंने इसको फॉलो डाला है तो रिक्वेस्ट पे गया, अब ये एक्सेप्ट करेगा रिक्वेस्ट तो मेरे को शायद दिख सकती है।
अच्छा। अच्छा, प्राइवेट कर दिया इसने।
प्राइवेट कर दिया, हाँ एक तरह से समझो।
वाह रे साहिल भाई, डर है कमाल आपका, डर है यार भाई आपका, डर है रे बाबा।
अरे बाप रे बाप, मेरा एक रीट्वीट करना बेचारे का। बाद में फिर ये बाकी लोगों ने इस पे ये भी बनाया है। <laughs> वो मेरे ख्याल से और एक ने भी अपने जिहाद वॉच या पता नहीं कौन से उसमें उसने भी लिखा हुआ है <laughs> ये ट्वीट के बारे में। लेकिन कल जब मैंने किया था ना तो ये बेचारे ने वहीं पे मेरे को ब्लॉक करके इसका ये मामला शुरू हो गया। इतना बेचारा डर गया सच बताने के तौर पे। सोचो गुनाह इसका इतना ही था कि इसने सच बताया। <laughs>